Affix का क्या मतलब होता है ये आज की इस वीडियो में समझ लेते हैं। Affix का कई तरीके से इस्तेमाल किया जाता है। एक तो Affix जो है हम प्रत्यय को कहते हैं। प्रत्यय वे अविकारी शब्द होते हैं जो शब्दों के अंत में जुड़कर उनमें विशेषता या परिवर्तन लाते हैं और प्रत्यय को कई बार परसर्ग भी कहा जाता है। यानी कि परसर्ग जो होते हैं, यानी कि जो शब्द के किसी शब्द के अंत में जुड़ते हैं और उसका अर्थ बदल देते हैं या उसमें विशेषता ला देते हैं तो उनको प्रत्यय कहते हैं। और इसके अलावा इसका अर्थ होता है लगाना, संयुक्त करना या किसी चीज़ से जोड़ देना, चिपकाना, मिलाना या किसी और चीज़ से चिपकाना। यानी कि जैसे कई बार लिखा हुआ आप देखते हैं कि affix your recent passport size photograph here, तो यहाँ पर अपना जो है पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ चिपकाएं। जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि कृपया यहाँ अपनी कंपनी की मोहर लगाएं, तो आप कहेंगे please affix your company's stamp here, please affix your company's stamp here. या अगर आप ये कहना चाहें फॉर्म को पूरा करें और उसके पीछे चार टोकन चिपका दें, तो आप कहेंगे complete the form and affix four tokens to its back, complete the form and affix four tokens to its back. अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।